नमस्कार मैं अखिल कुमार और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ इस देश के करीब एक करोर से ज़ादा नागरिकों के जो अभी भी बंधुआ मजदूर की तरह रहने को मजबूर है मैं बात कर रहा हूँ इट भट्टा मजदूरों के बारे में आज प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में जो की दिल्ली में है भट्टा मजदूरों की राष्ट्र समिती ने एक प्रेस कॉन्फरेंस करके अपना एक नाशनल चार्टर और डिमांड प्रस्तूत किया है और हम अभी बात करेंगे सुधीर कुमार कटियार जी के से जो कन्वेनर है राष्ट संगर्श समिती इट भट्टा मजदूर के और त्रिलोचन पुन्जी जी से जो की उडिसा से आते हैं और शमिक अधिकार मंच से जुड़े हुए हैं आपको ये भी बता दूँ कि उडिसा एक बहुत ही अक्टिव पॉकेट्स में से है इंडिया के जहां से इट भट्टा मजदूर जगा जगा देश में जाते हैं इस देश में करीब दो लाग से जादा इट भट्टा युनिट्स हैं जिसमें एक करोर से जादा भट्टा मजदूर काम करते हैं और अक्सर आपने पड़ा होगा नियूज रिपोर्ट्स में टीवी डिबेट्स में आपने सुना होगा कि इनके मानव अधिकारों का हनन होता रहता है इनको कभी टाइम पे वेजेज नहीं मिलते हैं फैमिली माइग्रेशन की प्रॉबलम है कि इनको एक स्टेट से दूसरे स्टेट हमेशा ट्रावल करते रहना पड़ता है इनको कई बार इनके परिवार वालों को भी इनका पता नहीं होता है और जबकि इट भट्टा के काम में साउथ एशिया में ही ऐसा देखा जाता है कि ये मैनुली काम हो रहा है बाकी हर जगा ये मेकनाइज कर दिया गया है तो इसका कारण ये भी है कि यहां पे बहुत सस्ते में मजदूर मिल जाते हैं जो की पीस रेट पे काम करते हैं आपको जानके आश्चेर होगा कि हजार हजार इटे बनाने के भी अभी दोसो धाइसो रुपए तक कमाते हैं लोग तो चलिए अब हम कटियार जी से बातचीत करते हैं कटियार जी यहां पे आने का आपका शुक्रिया तो आप से मैं सिधे यह शुरू करूंगा कि एक आप ब्रॉड ओवर्वियू मतलब इट भट्टा मजदूरों के बारे में थोड़ा और हमारे जो दर्शक हैं जिनको जादा नहीं पता होगा आप क्यूं यहां दिल्ली में यह प्रेस कॉंफरेंस करने के लिए आये थे इसके बारे में थोड़ा हमें बताएं भरत भश में जो निमाड उद्योग है वो मुख्यत इंट अधरित है यानि कि द्यातर जो मुकान बनते हैं वो इंटों से ही बनाए जाते हैं जो पुराने परणप्रिक मुकान बनाने के लकड़ी पत्थर उसके जिगह भी जिरे-जिरे इंटों का पिचलन बढ़ रहा है क यह बहुत आश्यरत की बात है कि लगभग यह सारी इंटे जो है वह अभी भी हाथ से बनाए जाती है तो सोच सकते हैं कि इतनी सारी इंटों मराने के लिए पूरे देश में निर्माण में इंटों को सप्लाई करने के लिए इतनी बड़ी श्रम शक्ति की जरूत पड़ती ह के लिए और इसारी की सारी श्रम शक्ति जो है लगभग जो संक्या है हमारा अकलन है के मेरे का क्लाई लिए Under वे इ hotel और ब्रिक्न video पुरे देश में यह पॉकेट से यह कुछ पॉकेट गाज जैसे कि जो बड़ी ऐसी पॉकेट से जिसे उजहां के लिए ब्लासपूर जाज़गी चापा राइपूर यह जिले हैं जहां से की लेबर नौ थिंदे में काम करने के लिए इसी प्रिकाश से पश्ची मुरिशा का काला एंकाला हंडी और खास्तों से बालंगीर जिला जो है काटामाजी रेलोस्टिशन के असपास का इलाका वहां से इन मज़ी होते हैं तो इन वाट शूंकी चाहता हूं कि हमारे दर्शक को इत्रा उसका पिक्चर भी बताएं कि आप बहुत सारे इत्वड़ों में गए होंगे। तो आप एक टीपिकल इत्वड़ा कैसा दिखता है वहां पे कितने लोग काम करते हैं, क्या वहां पे फैमिली ज रहती हैं, या सिर्फ मर्द काम करते हैं, उनको कितना पैसा दिन का मिलता है, एक ये मोटा मोटा अंदाजा हमें आप चीज़ते हैं, एक इन भटा जो है, उसके अगर आप मैं सही कहा है, उसके कैसे उसको देखा जाए, उसके अंदर की तस्वीर क्या है, इन भटा जो है, हमको एक पुराने मद्धिवीन गाओं का ये तो पुरा परवार रह रहा है, वहीं पर उसके जोप्ड़ी के सामने, पसार में, कच्ची इंटें, लोग अपने हाथों से बना रहे हैं, यहनि कि अगर आपने हेंजी फिल्में देखी हो, तो किसी-किसी पुराने हेंजी फिल्मों में, एक शौट आता है, कि जो विले ने वह मजदूरों कोड़े मानने के काम कर रहा है तो वही प्रिष्टिती इन बट्टों की है फ़रक बस यह है कि कोड़े मानने वाला विलेन वहाँ पर नहीं है कि उसकी जिरूद नहीं है वह जो सिस्टम ऐसा बना हुआ है बॉंडेट लेबर का कि यह मजदूर एडवास ल काम का सैक्किल सारह से कि वह लिटरली राजिं काम करते हैं जब मोका में लता है थो उचाँ गन्ते के लिए बड़ा से चोजाइघ काम है मतलब कूरी तरह बंदूआ मजदूर की तरह काम काम करने लगते बहुत मिनत वाला काम है क्युकि इंटे मराना हाट से हर इंट को तो एक बार वो जमीन में बिच्छा जी गई इसके इंटों को प्रटना प्रटना जैसे कि उल्टी साइड से भी जूप लगे वह काम बच्चे बच्छे कर लेते हैं तो बच्छे इंटों पर चलते हो जाते हैं और मैं पुछ फुट्रगैस भी जिखा सकता हूं आपको आगे मिट्टी में रेत मिलाना जहां-जहां भी बच्छों जैसे काम है बच्छे वो करना शूब करते हैं अच्छा यहां पे यहां पे मैं अपने दर्शकों को यह भी बता देना चाहरा हूं कि यह दरासल गयर कानूनी है यह अबॉलिशन ऑफ बॉंड़ेट लिवर आक्ट 1976 का जो था उसके उसके अंतरगत यह अपराध है इसमें आप इस तरह से बंद्वा मजदूर की तरह काम नहीं करा सकते हैं आप अक्सर आपने बहुत सारी दर्दना कहानिया सुनी होंगी कि बहुत सारे बच्छे उन्हीं भट्टे में ही मर जाते हैं उनको वहीं दफना दिया अनके परिवार वाले। को पता भी नहीं चलता है, उनके पास मोबाइलफोन नहीं होता हैं बहुत सारे ओर्गनाइजिशन, वゴल वगरा, यह भी काम करते हैं कि सरकार के साथ या सिविल सुसाइटी के साथ मिल के रेडस करना हैं तो वहां पे रेड करके वह रिलीज करना है इतनों को सिर्फ दुवया थी उनका काम इसे कहीं बढ़ तो। क्या आ हैं उसके बारे में बतासकते हैं क्या सिर्फ स्रेड करके इपया करना में पता सवाल किया जो आपने बच्चों का वहां पर खतरनाक है क्या इसक्यू accomplishment ignored पर एक बहुत बड़ा चिम्नी काम कर रही है एक बहुत बड़ी इन आग की बट्री वहां पर दी पगांगी तो ऐसे भी के समये आते हैं जहां बच्चा बट्री के उपर चड़ गया और बट्री को कर गया और बट्री के जो होल है जो शुन बट्टा चिमनी के ऊपर जा करके उसमें गिल पड़ा और उसका आप सुच्छे की जो प्रजा सोला सो डिग्री संट्रीट पकाई जा रहे हैं वापने बच्चे पसार में खेलते रहते हैं ट्रकों का मुव्मेंट होता है इंटों को निकालने के लिए तो ऐसे भी केसे आते ह सब्सक्राइब की जो आपने दुस्ता सवाल कहा है कि हमारा काम का क्या तरीका रहता है और जो बंजों मजदूरी का मसला है क्योंकि अपने जिश्में बंजों मजदूर को छोड़ने के लिए एक बांडर लेबर एक्ट बना हुआ है जो एक बहुत प्रॉफुल एक्ट है कि प्रॉफुल एक्ट है उसका मालते हैं तो सभी बंजों मजदूर सभी बट्र मजदूर दें हैं वह मानना है कि बंडर लेबर की डेमिशन में आते हैं लेकिन मसला यह कि समस्य का हल क्या है क्या उन सभी मजदूरों को बंडर लेबर के तेख ठोड़ा जाए तो हम जो है इस चुरुब से बंडरों मजदूरी को अच्छा मानते हैं और उसका मिस्कीमाल भी करते हैं लेकिन हम मानते हैं कि के बंडर लेबर एक्ट कर्प्रीमेंटेशन से इस मत्सेहां नहीं हो सकती है क्योंकि हमारा मकस्द रोजगार को खतम करना नहीं है मजदूरों को बाहर नि कर सके और मनवी जीवन विचीट कर सके अच्छा अभी थोड़ा डिमांड से पहले मैं चाहूंगा कि त्रियोचिन जी जो की उडिशा से आते हैं उन्होंने काफी मार्मिक कहानिया हमें सुनाई कि वहां पे इड भट्टों में क्या चल रहा है और क्योंकि वहां पे उडिशा से जाधातर बोलंगीर जो इलाका है वहां से आनपरदेश ते लंगाना इन सब जगहों पे जाधातर इड भट्टियों में वहां से ही लोग जाते हैं जहां से ट्रेंच चलती है जो इन्होंने बताये क्मानव तसकरी एक तरह से मानव तसकरी हो रही है जहां पर रेल गार् परी देश में जानते है तो जो पस्ची मुड़िसा है पस्ची मूरिसा मतलब के के लुप ही की करा फुरा पुराब टिवाड़ेड़ है मेंगेंट प्रण एरिया है जहां पर करीब दो लाग वार्कर्स मेंगेंट वार्कर्स निकलते हैं काम करने के लिए साउथ उडिया जो तेलेंगेना अंध्रप्रदेश तामीन नाडू करनाटक तो वहां का जो सीच्वेशन है आपको हम बताऊंगा तो अभी जो लेवर लोग जो जाते हैं खुद नहीं जाते हैं उसके एक ठीकेदार मेडिल मेन के माध्यम से हो जाते हैं मालिक पेसा देता है ठीकेदार को ठीकेदार ओ गाउं को जाकर उसको लेवर को पेसा देता है जो पेसा देता है वो गाउं से भट्टे के नेने के लिए एक जन को पांसजार रुपिया देते हैं वालिक लोग वह जो पांसजार रुपिया जो देते हैं ओ कमिशन जो है ना ओ जो ठीकेदार उस केभी एक वार है जो लोग ट्रेंड में लेबर लुक को टिकेट कटाता है उसको केभी बोलते है वो खुद लेबर लुक टिकेट कटकर नहीं जा पाएंगे वो लोग एक एजेंड है तो उसके जो ठिकेदार पैसा दे देता है वो लोगों को टिकेट कटके ट्रेंड में लेत जिसे लोग जाते है बक्री गाय जिसे जैनुवर तरफ लोग जाते है जनुबर में बच्चा मर जाता है खाना नहीं मिलता है वो सारी बहुत कहनी है अच्छछ तो अप ये बता ही है कि आप ऐक पिक्चर कर रहें कि तवरकी बुरी हालत है कि लोग वहां से अगया है भी उसक पहुंचे ही नहीं पे काम करने जा रहे हैं जहांसे पैसे कमा के उनको वापस गर बेजना है वह शायद वह पहुंचे नहीं फिर भी वह यह रिस्क लेने को तयार कैसे हो जाते हैं आप रूल लेवेन में याने से आपको पता चलेगा जो पश्ची मुष्या में जो रुच्गार नहीं है वो जो आप कलोते है नरगा पती में जो पैसा भी नहीं है बरस बरस में पय lying मिलता है साली वर सबस्षाय निया है यहा। उसको काम का गिरैंटी नहीं तो यहां संदे वा गई-णय कोते हैं वा यहांस्य मांशलिक कि यहांस दर्श्टिक लिज गोए आ statute तो ज्यादातर जो लोग मेगरेंट होते हैं इसके पास जमीन नहीं है वह भुमीहिन है वह अधिवासी दलीत पिछड़े बर्ग का लोग है उसका एकोनोमिल कंडिशन बल खराग है उसका जो बच्चे और उसको खाने पिनेगा और जो अबस्ता हाफ दिखेंगे तो आप को बंट हंग 나올 वात मां फेऊ इसका बाद भाण जोग में मुद्ट कजाए उसको थेस मनें मेंने तो इसका बाद और वान जातिती अंक गूंदे लोग होते। इसके बाद ओही साल में, अभी मेरे पास तीन मडार केस है, जो माइग्रेन लेबर 2019 में घर में उसको कुछ एडवांस लेकर लेया था, तो जोर जबास में कुछ दिन बाद जाओंगा बोला थिकेदार ने उसको घर से लेकर उसको पीट-पीट के इतना बुरा हल कर दिया, त दुसरे के से राधिस्याम नाग है, जो तुरे के लाभ लोग का खुजन गाओं का, जो ठीकेदा है अभी सरपंश है, कमी मुंदा का, और ओध पचार जन मिलके उसको मार के डेम में, डेम का पानी में उसका बड़ी को फेक दिया, मतलब, इसी से जुड़ा सवाल सुदेर कि में आपसे करना चाहूंगा, कि जाधा तर जो इड़ भटों में काम करने आते हैं, वो किस समुदाई से आते हैं, क्या कोई खास समुदाई से आते हैं, या सिर्फ ये क्लास वाली बात है, कि जितने गरीब लोग हैं, वह वहां जाने को मतलब मजबूर हो जाते हैं, या फ्रहिस तो था इए इसमें कोई कास्ट और रेलेजन इंस सब का भी ऐसक होई काinator जो प्ले करता है, कि जो प्लायन के ही लोग काम स्वाजिक संटर्म करते हैं लोग कुछ समॉजाना गर्ड़ा निक्राइब जाते हैं नीकिार को वो यातोर्ट उबने पिछला को यह वो लोग काम करने को भी मताउर्ड लोग क्रीव क obedient को बहुत संबंध है गेरा काम के साथ में कुछ जातियों के लोग खारते लिए थाis था हूं जिस्टे हुश्थान में भीलोडा में बैहार के लोग काम करने आते हैं तो जाते है वो भागलपुर बाका जिले के लिए जाती जो की विस्ट इस टिती जो है वो सिल्कास के भी खराब माल सकते हैं तो लेले संधाय काम करने के लोग आते हैं बाट सूंसा लेकिन हैं करने के लिए संधाइन का प्रफित्त करने के लिए युथा ये बैब। ॔टल इस लेए । । कि इसकार जाकियों से संबंदे हैं? मरलब सिधा, हम ऐसे simple classifications पे नहीं डाल सकते कि जहातर लोग दली थी हैं, इसमें बहुत सारे complex factors भी हैं, कि जो OBC भी हैं पर वो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं, तो एक इससे पहले कि मैं चाहता हूं कि आप अपना जो charter of demands था वो आप थोड़ा विस्तार में हमें एक्ष्पलेन करें पर उससे पहले एक आखरी सवाल में करना चाहता हूं कि ए जो intergenerational transfer of poverty and bondage, कि पीडी दर्पीडी किस तरह से उनकी गरीबी transfer होती जाती है कि एक इड़टी में अगर एक परिवार रहता है तो उसके माबापने अगर वही काम किया है तो बच्चे पर वो ट्रांसफर हो जाता है, उनका सारा debt भी transfer हो जाता है, जो कर्ज है वो भी transfer हो जाता है और उनका है पीडी डी गरीबी का बंदों मेंग्वार्ण का सतांत्रण है विए पहल के जैसा सतांत्रण नहीर है, यह इसको मुलते है नियूफ नियू फर्म बॉन्ड़िस यह अचि जो प्रम स्क्राइब क्लिस्त था कि जमिदा था उसका में वो जो काम कर रहा है एसा नहीं है जात तो उसमें उसका चिजाकान यही कि फेमिली मेग्रेशन ने पुरा फेमिली मेगेट करता है बच्चे भी साथ में आते हैं तो बच्चे के पास कोई मौका नहीं है अफसा नहीं है कि वह वहां पर कुछ पड़स लिख सके सीख सके मजदूर कोशिश करते हैं कि बच्चों को नहीं ले जाएं कि मजदूर बड़े बच्चे को घर छोड़के आते हैं कि वह पढ़ा ही करें पुरा परिवार बाहर चला गया छे मेने के लिए आट मेने के लिए गौओं के हालात में जाम ऐसे भी शिक्षाक व्रस्टा बहुत ड अब जली में की वहाँ पर हम ऐसे ही जाम को लेकर के आये त्थिजगण से मनहार हमारे साथी थे तो कि पठां को मजदूरी करते हैं त्थिजगण के रहने वाले हैं उन्हें चुछी क्लास तक वह उपने गाउँ में रखे पड़े अपने इजाजा के पास उनके दाजा भ सब्सक्राइब जाएंगे तो फिर आप वह काम सिखेंगे और को कुछ और काम भी नहीं याता है करने के लिए और उसी कर्म में भर जाएंगे तो इस तरह के से पीडी ज़र पीडी जो है बट्टा मज़रों में यह गरिबी का और बंधोंपन का अस्ताइब रोगता है को ज अगर दो मिनिट में अगर सिंपल शब्दों में अगर हमारे दर्शकों को बता सकें कि ब्रॉडली क्या ठोस पॉन्स हैं जो डिमांड से आपके लोग सबा चुनाओ अभी तो आप चाहेंगे कि जो भी पावर में आये वो इन सब चीदों पर ध्यान दे अलग अलग सेक्टर स है जैसे हेल्थ के एडूकेशन इन सबसे सबने अपना चार्टर निकाला है मुझे लगता है कि हम लोग क्यों की लेबर को बहुत अक्टिवली कवर करते तो हमें लगता यह उतना ही इंपॉर्टिंट है तो प्लीज आप थोड़ा दो मिनिट में बता दें कि सबसे पहला ज पुरा का पुरा निजी ठेकेदारों के उपर अधारिते निजी ठेकेदार एडवांस लेकर मज़ूर की भरती करता है और उसको काम करने आगे बैसता है तो वहीं से बंजोवा लेबर की बॉन्डट लेबर की शुवात होती है हम इस सिस्टम को खतम करना जाते हैं हमारा मा जो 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 कोई हवाई कल्पना नहीं है को यह बहुत बात नहीं है ऐसा इस डैसुद में कहीं पर हुआ है माराश मोडूल की बात कर रहे हम माराश फारीद में मंठाडी अकट को में और पटोगली चाहते हैं याने क्यारा हां जोले वे श्यूंय। क्रेंता है। तरह की सेसिल्टीज भी प्वाट करेगा सोशल सेकूर्टी भी जेप आएगा हर एका पंजियन होगा मालूम रहेगा कि कौन मज़ूर आया कौन कहां पर गया काम करने के लिए वह मारा फॉर्मस्ट बांड है कि कि इस तरह का बोर्ड बनना चाहिए और गौर्वर्मेंट को इ इतनी इतनी बनाएंगे उसना पैसा पाएंगे गौर्वर्मेंट बेन मिल्नों वेज़ेश भी पीस्ट बिताइक रखी है पहले बात तो पीसेट सिस्टम में मजदूर विरूध है हम इसको विरूध करते हैं हम चाहते हैं कि टाइम डेट सिस्टम और प्लिमेंट होना चाह है तो मजदूरों को 24 घंटे काम नहीं करना पड़ेगा अभी इतना कम है मैं आपको जहां देता हूं कि रायस्थान में पीस्ट जो है 233 रुपए है यानि कि हजार इंटे आप बनाएंगे तो 233 रुपए आपको मिलेगा हमारा अध्यन कहता है अध्यन जो हमने आइटी ब इसको बनाने के लिए उस मजदूर को 16 घंटे काम करना सोब्सक्राइब तर जाकर के वह जारी बना पाएगा उसके जो सट तरह मिलेगा इतना कम पीस रेट है अगर वह आट हंटे काम करेगा तो तो इसके इसके हमारी डिमांड है की पीस्टे खतम होना चाहिए उसकी टाइ मुझा नोचाहिए मजदूरी करके कश पना ना उकर के उसके मुझा बुक्तान किया जाए उसके इसकी पकड़ रहे की किसको क्या सब्द्द मिलें किसे बड़ी मागए वह यह कि प्रितेक मजदूर का सोचल सेक्योर्टी के टहते पीएफ अकॉन में खाना चाहिए और अभ तीन हमारी मुख्य मांगे हैं जो निस्कंदलिस की हुई है तर वो तो हमने कवर कर लिया है जातर डिसकर्शन में तो ठीक है सुदीर कट्यार जी और त्रिलोचन जी आप दोनों का वायर में आने के लिए बहुत बहुत दन्यवाज मैं हमारे दर्शकों से यह भी मैं अपने मैं यह उगं की हम एक स्रीज कर रहे हैं चुनाव पे आधारित सड़क से संसक करके जिसमें हम बहुत सारे skin efficacy में जा जाके हर एक state में हमारा एही the aim है कि सारे state में जाके कुछ consistency में जाके वहां कि लोगों के real issues को उठाए मतलब हम रहले कभरें हम नेताहों के पीछे नहीं भागेंगे, हम वहां के रियल इशूस को लेके जाएंगे, मैं ये इसलिए अभी बता रहा हूं क्योंकि हमारी सडक से संसत की गाड़ी, बोलंगीर जहां से त्रिलोचन जी है, जो ये बंदवा मजदूरी की बात कर रहे हैं, बोलंगीर भी जाएगी, वहां से ह हम आपको एक स्पेशल स्टोरी फिर से लेके आएंगे, तो आप सडक से संसत पे भी सब्सक्राइब करें, ये वीडियो डिस्कॉशन देखने के लिए आपका धन्यवाद है, इन्यवाद एक्सी जी